नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप। आज मैं आपके लिए लाया बहुत ही स्पेशल चटनी, खट्टी मीठी चटपटी चटाकेदार एकदम हलवाई जैसे चटनी। इसको बनाने के हैं बहुत से टिप्स एंड ट्रिक्स, जैसे इसको कितना उबालें, कितना गाढ़ा इसे रखना है, कितनी देर इसे पकाना है, चीनी इसमें कितनी जाएगी और केले इसमें कितने जाएंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मेरे चैनल को अभी subscribe कर दें और घंटी का बटन दबा दें। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। ये सब कुछ इसमें जाएगा दोस्तों। मैंने डेढ़ सौ ग्राम इमली को रात को भिगा दिया था, आठ नौ घंटे ये भीगी है। अब मैं इसके पल्प को अलग कर लूँगा, इसकी गुठलियों को अलग करूँगा और इसे छान दूँगा एक पैन पर। आपने भी इसी तरह से इसे छान लेना है। अगर आपके पास ये वाली छन्नी नहीं है तो आप कपड़े से भी छान सकते हैं। इसके अलावा चाय की छन्नी से भी आप इसे छान सकते हैं। सौ ग्राम गुड़ को मैंने पीस लिया था, अब इसको डालेंगे इसमें। गुड़ आपको सौ ग्राम इसमें डालना है। अब डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच मैंने डाला है इसको तीखा बनाने के लिए। और साथ ही मैंने डाली है काली मिर्च आधा चम्मच, तो इसको चटपटा बनाने के लिए ज़रूरी है। और दस चम्मच चीनी मैं अभी डाल रहा हूँ और बाकी की चीनी हमें कब डालनी है वो मैं वीडियो के बीच में बताता रहूँगा आपको। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ आमचूर पाउडर। मैंने इसमें पाँच चम्मच आमचूर पाउडर डाला है और चार चम्मच इसमें पिसा हुआ सौंफ डालूंगा। इसको दरदरा पीस के आप डाल लें। साथ ही इसमें डालेंगे एक चम्मच काला नमक और एक चम्मच सेंधा नमक। ये दोनों नमक आपको डाल लेने हैं। अब इसको अच्छे से करेंगे मिक्स। इस तरह से आप इसे मिक्स करें और गैस को ऑन करके उस पर इसे रखें। दो गिलास पानी मैंने डाला है बड़े गिलास से। ये देखिए गैस पे इसको रख दिया है। अब इसको बॉईल करना है दोस्तों अच्छे से। मैंने इसे पकाया है दस मिनट। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि अब बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट आ रहे हैं। जैसे ये कलर है, अगर आप इसको कलरफुल बनाना चाहते हैं, जैसे एकदम बाज़ार वाली होती है हलवाई जैसी, तो इसमें थोड़ा सा कलर डालें। मैंने एक चुटकी इसमें कलर डाला है। ये देखिए कितना अच्छा कलर इसका आया है। अब दोस्तों मैं इसमें डाल रहा हूँ चीनी। देखिए मैंने इसके लिए इसमें डाली है तीन से चार कटोरी चीनी, यानी कि चार सौ ग्राम चीनी टोटल इसमें गई है, आधा किलो से थोड़ा कम। इसको गाढ़ा बनाने के लिए तीन चम्मच अरारोट मैंने लिया है, तीन चम्मच। अगर आप इससे भी ज़्यादा गाढ़ी बनाना चाहते हैं तो एक चम्मच आप और लें अरारोट।
तो ये देखिए, तीन चम्मच अरारोट में मैं इसमें डालूँगा पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि इसको एकदम लिक्विड बनाना आपको, कोई लम्स बीच में ना रहे। और इसको धीरे धीरे डालना है। ये देखिए किस तरह से डालना है, नहीं तो ये आपकी चटनी को ख़राब कर देगा, लम्स बन जाएंगे बीच में। इस तरह से धीरे धीरे आपको डालना है, ड्रॉप ड्रॉप करके ऊपर से। और इस तरह से इसको करछी को आप चलाते रहें। वाह भाई वाह, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए कितना शानदार कलर आया है और हमारी चटनी अब गाढ़ी हो गई है। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनके हुई है तैयार। ये देखिए मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ कितना अच्छा कलर इसका आया है। वाह भाई वाह। अब इसको निकालते हैं एक बाउल में। इस चटनी को बनाकर आप रख लें, दो महीने तक ये ख़राब नहीं होती है दोस्तों। और जितना आपको चाहिए उतना एक बाउल में निकाल के और इसको हम गार्निश कर देते हैं। वाह भाई वाह। मैंने एक केला लिया है, इस तरह से आप लें और इस तरह से इसको छीलने के बाद इसको बारीक बारीक काटें। इस तरह से गोल ही आप काटें, गोल बहुत अच्छे लगते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी है। इस तरह से आप इसमें डाल दें, थोड़ा सा इसको मिक्स कर दें। अभी देखिए हमारी चटनी गर्म है, ठंडी करने के बाद इसको आप सेवन करें। अब मैंने लिए हैं बादाम, ये देखिए आठ दस बादाम को आप इस तरह से काट लें। बादाम को चाकू से ही काटें, क्योंकि कटिंग वाले बादाम इसमें बहुत ही अच्छे लगते हैं, जैसे कि हमारी चटनी में लग रहे हैं। वाह भाई वाह। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे बादाम। अब देखिए दोस्तों कितनी बढ़िया हमारी चटनी लग रही है। आज मैं आपके लिए लाया बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी चटनी। इसका आप कलर देखिए, इसकी रंगत देखिए, कितना शानदार ये लग रही है और खाने में ये है बहुत ही स्वादिष्ट। ये कम से कम 200 से ऊपर स्नैक्स में ये यूज़ होती है, जैसे कि टिक्की, गोलगप्पे और बहुत सारी चीज़ों में। तो इसलिए दोस्तों इस चटनी को बनाना ज़रूर सीखें। मिलते हैं अगली बहुत ही अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।